वेल्कम बेक तू माई चैनल मेरा नाम प्रीटिवारी हो मेरे चैनल में आप लोका बहुत बहुत सवागते तो आज में आप लोगों को सब्सक्राइब करने बादे बहुत ही अमेजिंग से आपको सिलाई से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो जाएंगे तो प्लीज जाके चेक आउट कीजेगा और सपोर्ट कीजेगा तो वीडियो को अभी से लाइक करें इंसाइड ही पीटवाई 24 है तो जो फर्स्टेयर स्टाइल है उसके लिए अपको अपने बालों को थोड़ा स जिसको बिल्कुल भी हेर्स्टाइल बन बनाने नहीं हाता है वो भी सारी हेर्स्टाइल बना सकते है उस पोनी बनाने के बाद से आपको सिंपली थोड़ा सा बालों को लूश करना है एक फिंगर से इंसाट करना है इसके अंदर और इस तरीके से हॉल करना है और देखेंगे प्रवाद के बीच में आपके हेर नहीं होना चाहिए उसी तभी आपके हेर अच्छे से पलट पाएंगे और इसको पकड़के उपर के तरफ खीच देना है किचने के बासे उपर से टाइट कर लेना है कि टाइट करने के वासे जैसे आपका यहां पर रबड बैंट दिखना ने चाहिए उसके बास सिंपली जो आप थ्री लेयर वाली चोटी बनाते हो वह बना लेना है आपके एक अनग्यार Tip जोटी बनाने के बासे एक रबड बैंट आ पको यहापे लगा देना है पतला चोड़ा आपकी चोड़ा है आप कोई साभी रबड बैंड यहापे लगा सकते बस आपके आपके हैड़ थोड़े लंबे होने चाहिए कर आप चौड़ा लबडबेंड यूज़ कर रहे हो तो उसके वार से सिंपली इसको खीचना है इस तरीके से दोनों साइड से खीच के यहां पर एक यूपीन एड़ कर देना है उपर में अब यहां के हैर को इस तरीके से होल करना है और यहां पर एक और यूपीन एड़ करने है कि अदशी तापका हेर स्टाइल कम्प्लीट हो चुक है यह मरंघ से झुका यहां से थोड़ा-थोड़ा तो बहुत ही आसानी से बना लोगे और इसको प्रेंट चोटी जो बनाते हैं वैसे बना लेना है थोड़े थोड़े लेयर्स लेने हैं पहले यहां से टू-पर्ट में डिवाइड कर लेंगे इसको और इसकी एक चोटी बना लेंगे जाते हैं जाते हैं फ्रेंट चोटी जो हम लोग खजूरी चोटी बनाते हैं थोड़े थोड़े लेर्स लेके एड़ करते जाएंगे यहां अपर यह बनाने के बसे सिंपली जैसे हमने पहले वाले हैस्टाइल में किया था यहां पर एक रबड बेंड यूज करेंगे इसको आप और में देडर बूट चकते हैं की आख जो अगेन इसको यहां उपर की तरफ उताएंगे और यहां पे यूपिन लगा दिगो कि और इसको भी नीचे के तरफ इस फ़रीक से करेंगे और यहाँ पर यूपिन से इसको set करेंगे कर यह चाल मेडा यह फ़ी फवक्ति हो सका है यहाँ आप अपआर पर यहांसे इस्नने किसा स्हाला कर सकते हो बढ़े नाश्य कियाया है तो चलते हैं थार्ड बान हेया श्टाइल की तरफ जो आपका तीसरा बान हेया श्टाइल होगा वी इसको भी आपको एक पूली बनानी है पर लिया इसको अब भी चाहए चाहिए कि एक रवर्बैंट से तारे बान हे श्टाइल तो यहां पर मैंने इस तरही किसम जवर्बन लगा दिया है जो हेर है उसको टू पार्स में डिवाइड करेंगे और इस साइड के हेर को सिंपली टू पार्स में डिवाइड करके ट्विस्ट कर देंगे ट्विस्ट करके एक दम हलका हलका साइड को खीचेंगे थोड़ा मैसी सा बन बनाएंगे यहां पर हमको और इसको सिंपली अपनी पोनी के ऊपर इस तरीके से लपेटेंगे और यू पीन से सेट कर देंगे यह पीन बॉबी पीन जिससे भी आपको एजी लगे इससे आप कर लिजेगा फिर सेकेंड दूसरी साइड के भी हेयर को इस तरीकरी टूपस में डिवाइड करके ट्विस्ट कर लेंगे ट्विस्ट करने वाद से इसको भी खीचेंगे अगर आपका लॉंग हेयर है तो यह बन और भी प्यादा लगेगा आपके उसका और थोड़ा बड़ा सा लुक आएगा इसका अब इससे लपेट के फिर से यूपिन लगाएंगे यहांदे थोड़ा थोड़ा खीच लेंगे ताकि आपका जो हेयर है वह थोड़ा वॉल्यूम देखे बादों में और थोड़ा पाफ का लुका दे और यह हमारा तीसरा बन हैस्टाइल कंप्लीट हो गया है जिसका लूप कुछ इसकरिके का है तो यह थे आज के तीन हैस्टाइल जो कि आप एक रवर्डवेंट से बना सकते हो और आपको कैसे लगे इस सारे हैस्टाइल कमेंट बॉक में जड़ू बताएगा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक केज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब तर लिजेगा और भी इस तरी की क सब्सक्राइब जो हैं वह बहुत ही असानी से सारे हैस्टाइल बना सकते हैं तो आज के लिए इतना ही फिर्म इलेंगे नेकी वीडियो के तब तक लपना ख्याल दखिया मुझे असे सपोर्ट का तरी बाच आएगे